नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Target With Goswami पे। मैं सुनील गोस्वामी, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। और नए साल के अंदर आपने अपना टारगेट है वो सेट कर लिया होगा कि इस साल आपको जो है जॉब लेनी ही लेनी है, इसके लिए आपको अथक प्रयास करना है। तो लूसेंट जीके बूस्टर सीरीज जिसमें हम एक हज़ार प्लस क्वेश्चन कर रहे हैं, इसमें अभी तक चौदह लेक्चर हम कर चुके हैं। तो वो आपने नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में या प्ले लिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। ये लेक्चर नंबर पंद्रह है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें सम्मिलित हैं, तो वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, कमेंट करके आप मुझे जो है लिंक ले सकते हैं। चलिए करते हैं शुरुआत। फर्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सपनों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसको वनीरोलॉजी बोला जाता है। इसमें सपनों को गहन अध्ययन किया जाता है और क्या बोलते हैं इसको, वनीरोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बात करें, जो ऑर्निथोलॉजी होता है इस किसका अध्ययन होता है? तो इसमें पक्षियों का अध्ययन होता है, इसको पक्षी विज्ञान बोलते हैं, ठीक है। और पक्षी विज्ञानी बोलते हैं जो इस पे अध्ययन करता है उसको, वैज्ञानिक को। तो ऑर्निथोलॉजी किसका अध्ययन है? इसमें पक्षियों पे स्टडी की जाती है। यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 283 की हम बात करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है इलेक्ट्रॉन वोल्टा जो ईवी है किसकी इकाई है? तो ये किसकी है? एनर्जी की है, ऊर्जा की इकाई है। द्रौपदी मुर्मू भारत की कौन से क्रम की राष्ट्रपति बनी है? तो ये पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति बनी है। सबसे हम बात करें पहले भारत के राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद थे, और हम बात करें अभी पंद्रहवें नंबर की संथाल जनजाति से आती हैं द्रौपदी मुर्मू। पंद्रहवें नंबर के राष्ट्रपति की इन्होंने शपथ ली है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मान्यता प्रदान की गई है? तो शक संवत को। अठहत्तर ईस्वी से इसकी शुरुआत होती है, आप सब जानते हैं, और इसको जो है राष्ट्रीय संवत के रूप में मान्यता दी गई है। किसको? शक संवत को। क्लियर है आपको यहाँ तक? चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक आपको अच्छे समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में लिया जाता है? जैसे उसमें आपको मिलेगा शीर्ष भाग, मध्यम भाग, ठीक है। तो जो शीर्ष भाग है उसको जो है राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में जो सारनाथ स्तंभ है, ठीक है, तो उसमें आपको ध्यान रखना है राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में शीर्ष भाग को मान्यता प्राप्त है। क्लियर है? आगे बात करते हैं, नेक्स्ट हम क्वेश्चन पे चलते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी तेरह सौ छत्तीस में, ठीक है। इनका जो है तेरह सौ छत्तीस से लेके हम बात करें विजयनगर की तो सोलह सौ छियालीस तक, मतलब लगभग तीन सौ दस वर्ष यहाँ के राजाओं ने जो है राज किया था, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य कर्नाटक का एरिया था, कर्नाटक साम्राज्य इसको कह सकते हैं हम। और इसकी स्थापना की हम बात करें तो हरिहर एक तो हरिहर था, दो भाई थे, हरिहर और बुक्का, आपने नाम सुना होगा, हरिहर और बुक्का। इन दोनों ने जो है इस कर्नाटक साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। क्लियर है यहाँ तक? मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? चलिए बात करते हैं मीनाक्षी मंदिर की। तो मीनाक्षी मंदिर है मदुरई। मदुरई कहाँ पर है? ये पड़ता है आपका तमिलनाडु के अंदर, ठीक है। तो समझ आ गया होगा अच्छे से। चलिए आगे बात करते हैं, चार मीनार का निर्माण है वो किसने करवाया था? देखिए बात करें चार मीनार की, देखिए इसका जो निर्माण है वो हुआ है पंद्रह सौ इक्यानवे में, ठीक है, पंद्रह सौ इक्यानवे में। हम बात करें कुतुब शाही वंश की, तो उसके पांचवें शासक होते थे कुली कुतुब शाह, ठीक है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह। तो इन्होंने इसका निर्माण करवाया है, आपको याद रखना है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप सारे बच्चे बताएंगे कि चार मीनार कहाँ पर है, ठीक है, भारत में कहाँ पर पड़ती है चार मीनार। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बोरेल, बोरेल वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है बोरेल, ये कहाँ पर है? असम के अंदर, ठीक है। असम के सीएम है हेमंत बिस्वा शर्मा। और हम बात करें ये कछार जिला पड़ता है असम का, वहाँ पर है ये बोरेल वन्य जीव अभ्यारण्य। क्लियर है बच्चे? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कुतुब मीनार का, ठीक है। कुतुब मीनार, कुतुब मीनार का निर्माण किन दो शासकों के द्वारा करवाया गया? देखिए ये चार मंजिली इमारत है, ठीक है। कुतुब, हम बात करें तो कुतुब मीनार जो पहली मंजिल है वो तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण करवाया था, और आगे जो कंप्लीट है इसको किसने करवाया था? इल्तुतमिश, ठीक है, इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश की पुत्री आपको पता होगा रजिया सुल्तान थी। कौन थी? रजिया सुल्तान, ठीक है। और कुतुबुद्दीन का दामाद था इल्तुतमिश, आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। सिखों से संबंधित, संबंधित मिसल क्या थे? तो ये योद्धाओं का एक ग्रुप होता था, समूह होता था, ठीक है, जिसको मिसल कहा गया है। गंगा नदी के दक्षिण में इसकी सहायक नदी सोन के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? तो इसको मगध बोलते थे। क्या बोलते थे? मगध। मगध का जो हम बात करें, मगध का जो विकास है या मगध कब चर्चा में, तो ये छठी शताब्दी में इसका जो स्थापना लगा लो आप विकास लगा लो। और मगध की हम बात करें तो इसका एक बहुत ही विशाल और प्रसिद्ध राजा हुआ जिसका नाम था बिंबिसार, ठीक है, सुना होगा आपने, पाँच सौ चौवालीस से चार सौ बानवे ईसा पूर्व इन्होंने बहुत ही शक्तिशाली राजा थे बिंबिसार, ठीक है। चलिए, भारत के निर्वाचन आयुक्त, इलेक्शन कमिश्नर, निर्वाचन आयुक्त और आयुक्तों को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो देखिए राष्ट्रपति हटा सकते हैं। आप सबको पता होगा कि जो इलेक्शन कमिश्नर छः वर्ष या फिर हम बात करें पैंसठ वर्ष की उम्र का जो प्रावधान है, यदि हटाना चाहे तो दोनों सदनों में जैसे है वो दो तिहाई बहुमत के द्वारा पारित करके फिर राष्ट्रपति को भेजना पड़ता है और राष्ट्रपति उस पर मतलब एक्शन लेके साइन करके इसको कर सकता है। और हम बात करें आयुक्तों को तो वो है ना निर्वाचन आयुक्त होता है, इसकी जो मान लो सिफारिश करता है निर्वाचन आयुक्त भी इनको हटाना है तो हटा सकता है, लेकिन बाध्य नहीं है, राष्ट्रपति माने ना माने वो उसकी मर्जी है, ठीक है। चलिए आगे बात करें, किस दिन पूरे राष्ट्र में प्रथम स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया था? तो 26 जनवरी 1930 को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। किसने यंग इंडिया में लेख प्रसारित कर अपनी 11 सूत्रीय मांगों अंग्रेजी सरकार के समक्ष रखी थी? तो ये रखी थी महात्मा गांधी ने, ठीक है। किस तिथि को सविनय अवज्ञा आंदोलन का श्री गणेश किया गया था? 6 अप्रैल 1930 को। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी जो है 24 दिनों में 240 किलोमीटर की पदयात्रा की थी और ये कहाँ पहुँचे थे? दांडी पहुँचे थे और वहाँ पर एक मुट्ठी नमक लेके नमक कानून को जो है भंग किया था और वहाँ से सविनय अवज्ञा आंदोलन की जो है श्री गणेश किया शुरुआत की थी, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। प्रथम गोलमेज सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में हुआ? तो ये ब्रिटिश पीएम थे उस टाइम के, हम बात करें रेमजे मैकडोनाल्ड, ठीक है, तो ये इनकी अध्यक्षता हुआ थी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, पालघाट दर्रा किन किन स्थानों को जोड़ता है? बात करें पालघाट दर्रे किन किन स्थानों, तमिलनाडु और केरल को, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय जो थे अर्थशास्त्री थे उनका नाम था अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन की बात करें तो पश्चिम बंगाल में जन्मे थे 3 नवंबर 1933 को वेस्ट बंगाल में, और 1998, 1998 के अंदर जो है अमर्त्य सेन को जो है इकोनॉमिक्स के अंदर नोबेल पुरस्कार दिया गया और 1999 में इनको भारत रत्न भी दिया गया था। तो सारे पॉइंट आप नोट कर सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें सम्मिलित है, आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज है। तो वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। वीडियो सीरीज आपको कैसी लग रही है आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।